प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
उसका कोई भी वादा न होता अधूरा, हर एक वादा उसका होता है पूरा। उसका कोई भी वादा न होता अधूरा, हर एक वादा उसका होता है पूरा। उसका कोई भी वादा, उसके आने का वादा भी पूरा होगा, देखेगा सारा जहां। उसके आने का वादा भी पूरा होगा, देखेगा सारा जहां। हम मिलेंगे बादलों पर, हम मिलेंगे बादलों पर, देखेगा सारा जहां। नीले आसमां के पार जाएंगे, मेरा यीशु रहता वहां। नीले आसमां के पार जाएंगे, मेरा यीशु रहता वहां।
आज का संदेश प्रभु के दास टीवी एंटनी अंकलेश्वर से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
आज के मनन के लिए यूहन्ना रचित सुसमाचार तीसरे अध्याय की उनतीसवीं आयत पढ़ने के लिए चाहता हूँ। यूहन्ना रचित सुसमाचार तीसरे अध्याय की उनतीसवीं कलम। जिसकी दुल्हन है वही दुल्हा है, परंतु दुल्हे का मित्र जो खड़ा हुआ उसकी सुनते हैं, दुल्हे के शब्द से बहुत हर्षित होते हैं। मेरा यह हर्ष पूरा हुआ है। इस पद में हम इस प्रकार यूहन्ना बपतिस्मा का एक गवाही हम दे सकते हैं। ये गवाही यीशु मसीह के बारे में है और इसमें एक बात इससे पहले जो घटना हुआ है उस छब्बीसवीं आयत से नीचे हम पढ़ेगा तो मालूम पड़ सकता है। वह हम यीशु मसीह और शिष्य लोग बपतिस्मा दे रहे, ये बात एक व्यक्ति आकर और यूहन्ना बपतिस्मा को कहा। लेकिन यीशु मसीह तो बपतिस्मा नहीं दे रहे थे, लेकिन उसका शिष्यों ने बपतिस्मा दे रहे थे। इस बातों हम सुनकर यूहन्ना बपतिस्मा को कभी भी ईर्ष्या नहीं हुआ और इस प्रकार उसने गवाही दिया, अवश्य है कि वह बड़े और मैं घटूं।
जो यूहन्ना बपतिस्मा का पास में जो लोग थे वो लोग यीशु मसीह का पीछे जाने का कारण से कभी भी उसको ईर्ष्या नहीं हुआ। इसके बदले और इस प्रकार कहते हैं कि अवश्य है कि वह बढ़े और मैं घटूं। देखो, इस आयत में तीन प्रकार का लोगों को हम दे सकते हैं। एक तो मित्र है, दूसरा तो दुल्हन है, तीसरा तो दुल्हा है। मित्र बोलेगा तो पुराना नियम का जितने भक्तों को दिखा रहा है और साथ साथ में यूहन्ना बपतिस्मे को दिखा रहा है। पुराना नियम में अब्राहम, इसहाक, याकूब, मूसा जैसे दाऊद जितने भक्त हैं ये सभी यीशु मसीह के एक मित्र रूप में दिया हुआ है। मित्र का जीवन में ये आशा रखते हैं कि और दुल्हा का आवाज़ सुने, उसमें हर्ष हो जाए। और यीशु मसीह इस पृथ्वी में एक दुल्हा का रूप में आए तो यीशु मसीह जो आते हैं उसके लिए एक मार्ग ये लोगों ने तैयार करने के लिए मित्र रहता है। और दूसरी एक व्यक्ति को हम देखते हैं, दुल्हन। दुल्हन कलीसिया को दिखाता है, आज का मंडली एक स्त्री रूप में दिया है। ये यीशु मसीह का शरीर का रूप में वर्णन किया है। इसके लिए कुरिन्थियों का पत्रिका में इस प्रकार हम पढ़ते हैं, क्योंकि मैं तुम्हारे विषय में ईश्वरीय धुन लगाए रहता हूँ, इसलिए कि मैंने एक ही पुरुष से तुम्हारी बात लगाई है कि तुम्हें पवित्र कुंवारी की न्यायी मसीह को सौंप दूँ। इस पद में हम इस प्रकार देखते हैं, प्रेरित पौल पौलोस इस प्रकार कहते हैं कि कुरिन्थियों का कलीसिया एक कुंवारी के न्यायी है। इस कुंवारी को यीशु मसीह का साथ में मंगनी किया हुआ जैसे इसमें हम पढ़ सकते हैं। इसलिए पवित्र जीवन जीने के लिए समझा रहा है। एक मंगनी हुआ है। लेकिन एफेसियों का पत्रिका में हम पढ़ते हैं, हे पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो, जैसे मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम करके अपने आप को उसके लिए दे दिया। यहाँ हम देखते हैं कि ये स्त्री एक पत्नी के रूप में वर्णन कर रहा है। उस पत्नी के लिए इतने प्रेम यहाँ हम तो दिखा रहा है।
इतना भी नहीं, प्रकाशित वाक्य में भी हम ये बात हम देख सकते हैं। आओ हम आनंदित और मगन हो और उसकी स्तुति करें, क्योंकि मेमने का ब्याह आ पहुंचा और उसकी पत्नी अपने आप को तैयार कर लिया है। प्रकाशित वाक्य में जो इस स्त्री का साथ में ब्याह होने का बाद में धरती में आते हुए कलीसिया और यीशु मसीह को दिखा रहा है। तो हम देखना ये स्त्री ये दुल्हन है और यीशु मसीह का एक पत्नी के रूप में, एक कुंवारी स्त्री के रूप में, कन्या के रूप में दिया हुआ है। उस कन्या और यीशु मसीह का ही। तीसरी बात हम देखते हैं कि उस दुल्हा के बारे में, दुल्हा तो यीशु मसीह है। ये दुल्हा दुल्हन के लिए अपने शरीर बलिदान रूप में अर्पण करके और स्त्री के लिए अपने आप को दे दिया है। ये प्रेम, ये अर्पण और सूली पर हम देख सकते हैं। यीशु मसीह संपूर्ण तरीके स्त्री के लिए अपने जीवन को सौंप दिया। पुराना नियम में हम पढ़ते हैं और आदम का एक फसली निकालकर एक स्त्री हवा को बनाया और उसका साथ में रहने के लिए। लेकिन नए नियम में हम देखते हैं यीशु मसीह अपने शरीर का लहू पूरे बहाकर, लहू में है जीवन, वो जीवन, वो लहू हमारे लिए, कलीसिया के लिए बहा दिया। और यीशु मसीह लहू बहाकर अपने आप को बचाने के लिए इस पृथ्वी में आए। मृत्यु को सहन करके तीसरे दि-, दिन जी उठकर आज स्वर्ग में विराजमान है। फिर आएंगे। इस बड़ा आशा अपने कलीसिया को, स्त्री को दिया है। हम परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं। और एक बात समझे, प्रकाशित वाक्य में और एक स्त्री के बारे में पढ़ते हैं, बाबिलोनिया वे-, महावेश्या के बारे में। वो अंतिम समय में क्रिस्ती विरोधी का समय में एक धर्म यहाँ होगा। वो धर्म एक स्त्री का रूप में, महावेशी का रूप में दिया हुआ है। और ये वेशी अंतिम समय में और नाश हो जाएगा। लेकिन यीशु मसीह का जो पत्नी है, कलीसिया है, हमेशा के लिए यीशु मसीह का साथ रहेगी। और ये बात हम यहाँ हम देख सकते हैं। अगर आपका जीवन में यीशु मसीह को ग्रहण नहीं किया, अंगीकार नहीं किया, वो कलीसिया का सदस्य नहीं बने, तो जरूर आपका जीवन में यीशु मसीह को स्वीकार और करें और प्रभु के लिए समर्पण करें। एक स्त्री के रूप में उसका अधीन में रहकर हम यहाँ का जीवन और यीशु मसीह का महिमा के लिए हम जिएंगे। इसके लिए तीनों व्यक्तियों हम इस प्रकार देखते हैं, मित्र है पुराना नियम का जितने भक्तों, जो दुल्हन है वो पत्नी जैसे कलीसिया को दिखा रहा है, दुल्हा है वो यीशु मसीह को दिखा रहा है। प्रभु हमको सहायता करे, आने वाले दिनों में प्रभु का महिमा के लिए जीने के लिए हमको सबको सहायता करे। जय मसीह की।